Hey guys, welcome back to my channel, this is Charan. और आज के इस वीडियो में हम फ्लावर को ड्रॉ करना सीखेंगे। सो सबसे पहले हम बात करते हैं शीट के बारे में कि मैं कौन सा पेपर यूज़ करूँगी। तो मेरे पास है स्केच बुक, तो आज मैं इसी स्केच बुक का एक पेज यूज़ करने वाली हूँ। आप किसी भी लोकल मार्केट से इसे बाय कर सकते हो। सो अब बात करते हैं टूल्स के बारे में। तो मेरे पास ये मैकेनिकल पेंसिल 0.9, आप किसी भी पेंसिल को यूज़ कर सकते हो, कोई भी HB pencil को यूज़ कर सकते हो, क्योंकि हमें इससे सिर्फ बेसिक लाइन से ड्रॉ करनी है। सो अब बात करते हैं इरेजर के बारे में। तो आपके पास जो भी इरेजर हो आप उसे यूज़ कर सकते हो, नॉर्मल इरेजर भी आप यूज़ कर सकते हो। सो अब बात करते हैं कलर पेंसिल के बारे में। तो मेरे पास है यहाँ पर अप्सरा कलर पेंसिल। आपके पास जो भी कलर पेंसिल हो आप उसे यूज़ करो, कोई बात नहीं है, यहाँ पे कोई रूल नहीं है कि आपको यही पेंसिल यूज़ करनी है। अब बात करते हैं हम एक और टूल के बारे में जिसे हम इंडेंटिंग टेक्निक में यूज़ करेंगे, वो है मेरा ये खाली पेन। आपके पास कोई भी खाली पेन हो आप उसे यूज़ करो। तो अब हम स्टार्ट करते हैं फ्लावर को बनाना। सबसे पहले मैं यहाँ पर वर्टिकल लाइन को ड्रॉ करूँगी। मैंने यहाँ पर वर्टिकल लाइन को ड्रॉ कर लिया है, जिससे कि मैं मेज़रमेंट लगा सकूँ कि फ्लावर की दोनों साइड इक्वल हैं या नहीं। इस वर्टिकल लाइन को मैं अब तीन पार्ट में डिवाइड करूँगी। यस, हो गया।
यहाँ पर मैंने एक और लाइन ड्रॉ कर दी है जिससे मुझे पता चले फ्लावर की ब्रेड्थ कितनी होनी चाहिए।
हमारा यह एक फ्लावर बन के रेडी हो गया है। तो अब मैं दूसरा फ्लावर बनाने वाली हूँ। सो सेम टेक्निक का मैं वहाँ पर भी यूज़ करूँगी। यहाँ पर दोनों फ्लावर बन गए हैं। तो अब हम लीफ को बनाना स्टार्ट करेंगे। आउटलाइन जहाँ पर मैंने कंप्लीट कर ली है, तो अब हम इंडेंटिंग टेक्निक का यूज़ करेंगे। तो उसके लिए मेरे पास है यहाँ पर खाली पेन, आप कोई भी खाली पेन यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर देखिए खाली पेन है। अब इसके साथ मैं हल्के हल्के से स्ट्रोक्स लगाना स्टार्ट करूँगी। यस, आप ऐसे ही हल्के हल्के से स्ट्रोक लगाना।
फ्लावर अब कंप्लीट हो गया है, तो अब हम कलर करना स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पर मैजेंटा कलर को यूज़ करूँगी। आप चाहो तो बाहर के आउटलाइन पहले कलर कर लो। यहाँ पर मैंने आउटलाइन को पहले ही कलर कर लिया है। अब हम लाइट शेड के साथ फ्लावर को ड्रॉ करना स्टार्ट करेंगे। ये हमारी फर्स्ट लेयर है और फर्स्ट लेयर हमेशा लाइट होनी चाहिए। हमारी फर्स्ट लेयर कंप्लीट हो गई है, तो अब हम सेकंड लेयर का यूज़ करेंगे। सेकंड लेयर थोड़ी डार्क होनी चाहिए और डार्क करने के लिए मैंने थोड़ा सा पेंसिल को प्रेशर दिया है। यस, मैंने सेकंड लेयर को भी कंप्लीट कर दिया है। अब हम थर्ड लेयर का यूज़ करेंगे। थर्ड लेयर जो है मैं उसे सिर्फ वहीं पर यूज़ करूँगी जहाँ पर बहुत ज़्यादा डार्क हमें शो करना होगा। सो मेरी थर्ड लेयर यहाँ पर कंप्लीट हो गई है। तो अब हम जहाँ पर येलो कलर का यूज़ करने वाले हैं। अब मैं इसे ब्लेंड करूँगी और ब्लेंड करने के लिए मैं यहाँ पर वाइट पेंसिल का यूज़ करूँगी।
अब मैं यहाँ पर येलो कलर को यूज़ कर रही हूँ और उसके बाद हम लीफ ग्रीन को यूज़ करेंगे। अब हम दूसरे फ्लावर में भी सेम टेक्निक का ही यूज़ करेंगे। अब हम लीफ में कलर करेंगे तो हमारी फर्स्ट लेयर जो होगी वो लीफ ग्रीन की होगी और उसके बाद हम डार्क ग्रीन को यूज़ करेंगे।